नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके चैनल पे स्वागत है। क्या आप जानते हैं कि हमारे अंग फड़कते हैं? जी, आप अगर नहीं जानते हैं, आप इतना तो जानते हैं कि हमारे अंग फड़कते हैं, लेकिन इसका फल क्या होता है अगर आप नहीं जानते हैं तो चलिए इस वीडियो में आप जान पाएंगे कि हमारे अंग फड़कते हैं उसका कोई फल होता है या नहीं। जी हाँ दोस्तों, जो हमारे अंग फड़कते हैं वो हमें भविष्य में होने वाली घटनाओं के बारे में कुछ संकेत देते हैं। ये घटनाएं शुभ भी हो सकती है और अशुभ भी हो सकती है। आपको ये जानकर हैरानी तो होगी कि अंगों का फड़कना भी भला हमें क्या संकेत देंगे, लेकिन ये समुद्र शास्त्र के अंगों का फड़कना सभी अंगों के फड़कने के बारे में बताया गया है। आज हम यहाँ घुटनों के फड़कने के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, घुटना फड़कना शुभ ही होता है, इसलिए घुटना फड़के तो आपको चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका भी घुटना फड़कता है तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छा है, लेकिन कौन सा घुटना फड़कना अच्छा है इसके बारे में हम बात करेंगे। हम यहाँ आज दाएं घुटने यानी राइट घुटने के बारे में बात करेंगे कि दायां घुटना फड़कता है तो इसका क्या अर्थ होता है। क्योंकि मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई है एक फ्रेंड की कि अगर दायां घुटना फड़के तो उसका क्या मतलब होता है। अगर आपका भी दायां घुटना फड़कता है तो ये आपके लिए अच्छा संकेत है। अगर दायां घुटना फड़के, घुटना ऊपर से फड़कता है तो इसका मतलब है कि धन और स्वर्ण प्राप्ति की ओर संकेत करता है। आपको कहीं से धन की प्राप्ति होगी और सोने की भी प्राप्ति होगी। अगर दायां घुटना नीचे की ओर भाग का फड़कता है तो इसका मतलब है कि आपको शत्रु पर विजय होगी। ये शत्रु पर विजय प्राप्ति का संकेत देता है। ये आपके दुश्मनों का सामना होने और उससे खाली चले जाने का संकेत देता है। तो दायां घुटना फड़कना बहुत ही अच्छा माना जाता है। दोस्तों, उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।